स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel invest Adda में। दोस्तों आज हम बात करेंगे 10 सबसे बेस्ट plan की जिन्होंने पिछले एक साल के अंदर सबसे ज़्यादा RETURN दिया है। क्योंकि अगर आप Mutual Fund में पैसे को निवेश कर रहे हैं तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि इस वक्त सबसे ज़्यादा परफॉर्मेंस कौन से फंड दे रहे हैं और इन फंडों के अंदर पोटेंशियल ग्रोथ अगर अच्छी है तो क्या आने वाले टाइम में भी ये plan हमें अच्छा RETURN दे सकते हैं। तो एक एक करके हम इन 10 plan की डिटेल्स चेक करेंगे और लास्ट में क्या एग्जाम्पल कैलकुलेशन के साथ समझेंगे कि अगर आपको इन plan के अंदर एवरेजन जो RETURN है अभी तक फंड का इतना ही मिल जाता है और आप लमसम या फिर एसआईपी के थ्रू पैसे निवेश करते हैं तो क्या आप एक बड़ा फंड बना पाएंगे, ये भी हम लास्ट में चेक करेंगे और एक एक करके इन 10 फंड्स की डिटेल्स भी चेक करेंगे। तो वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल होने वाली है, वीडियो को बिना स्किप किए आप लास्ट तक जरूर देखिए और आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों इसी कैटेगरी में पहला फंड हम जो लेकर आए हैं इसने सबसे ज़्यादा RETURN दिया है पिछले एक साल के अंदर 91% और फंड है Aditya Birla Sun Life PSU equity fund direct plan growth. यानी कि यहाँ पर जो भी पैसा है वो पीएसयू जो कंपनीज हैं गवर्नमेंट की उनके अंदर ही पैसे को निवेश किया गया है। आप देख सकते हैं कि एक साल में शानदार RETURN रहा है फंड का, लेकिन लास्ट थ्री ईयर में फंड ने एनुअली RETURN 42% और ऑल टाइम में इस फंड का एनुअलाइज RETURN 33% से ज़्यादा है। यानी जिन लोगों ने अब से 3-4 साल पहले पैसा निवेश किया, आज आप देख सकते हैं कि उनके पास एक बड़ा फंड है। जबकि अगर हम इस फंड के पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो यहाँ पर होल्डिंग में 45 स्टॉक शामिल हैं और टॉप होल्डिंग में ONGC, NTPC, State Bank of India, Coal India, Bank of Baroda, Power Grid Corporation, यानी कि दोस्तों सारी की सारी पीएसयू कंपनीज हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। अगर हम फंड के एनएवी के प्राइस की बात करें तो 33 रुपीज़ है, 3,329 करोड़ रुपए फंड का यूएम है। मिनिमम एसआईपी के थ्रू 100 रुपये, लमसम में 5,000 से आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों सेकंड फंड जिसकी हम बात कर रहे हैं यह है SBI PSU direct plan growth. पिछले एक साल में इस फंड का RETURN रहा है 86.62% का, जबकि लास्ट थ्री ईयर में फंड ने RETURN दिया है 38% और 5 ईयर का RETURN है 23%, जबकि एनुअलाइज RETURN ऑल टाइम में फंड ने करीब 12% का दिया है। फंड के पोर्टफोलियो में 24 पीएसयू कंपनीज हैं। टॉप होल्डिंग में SBI, NTPC, Power Grid Corporation, ONGC, Housing and Urban Development Corporation, RITES, Bharat Heavy Electricals, यानी कि कुल मिलाकर ये पीएसयू बेहतरीन कंपनी शामिल है पोर्टफोलियो में जिसमें पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस थर्टी रुपीज़ है, एक हज़ार सात सौ बासठ करोड़ रुपए फंड का यूएम है। एसआईपी के थ्रू मिनिमम 500 और लमसम में 5000 से आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों थर्ड फंड जिसने सबसे ज़्यादा RETURN दिया है पिछले एक साल में वह है इन्वेस्को इंडिया का पीएसयू इक्विटी फंड। और दोस्तों यहाँ पर फंड ने लास्ट वन ईयर में 83% से ज़्यादा RETURN दिया है। लास्ट थ्री ईयर में फंड का RETURN 37%, लास्ट फाइव ईयर में 27%, जबकि ऑल टाइम में फंड का RETURN 17.38% है। फंड के पोर्टफोलियो में 22 स्टॉक शामिल हैं। टॉप होल्डिंग में Bharat Electronics, NTPC, SBI, Coal India, Power Grid Corporation, Bharat Petroleum, Hindustan Aeronautics यानी कि बेहतरीन क्वालिटी की कंपनीज हैं। ज़्यादातर एनर्जी सेक्टर के अंदर पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस सिक्सटी टू रुपीज़ है। फंड का ईयूएम आठ सौ बयालीस करोड़ रुपए है। मिनिमम एस I P five hundred और लमसम में फाइव थाउजेंड से आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों फोर्थ फंड जिसकी हम बात कर रहे हैं, इसने लास्ट वन ईयर में रिटर्न दिया है seventy three point nine four percent. Nippon India power and infra fund direct plan growth. दोस्तों ये फंड भी काफ़ी बेहतरीन है क्योंकि लगातार इस फंड ने तीन साल का भी रिटर्न हम चेक करें तो 36% है, लास्ट फाइव ईयर में 26%, जबकि ऑल टाइम का एनुअल रिटर्न 16.16% है। यहाँ पर दोस्तों पावर और इंफ्रा सेक्टर के अंदर पैसे को निवेश किया गया है। अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो इसमें Reliance industry, Larsen and Toubro, Bosch, NTPC, UltraTech cement यानी कि 41 स्टॉक हैं पोर्टफोलियो में जिसमें पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस 324 रुपीज़ है, चार हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ रुपए फंड का यूएम है, रेटिंग 3 है। S I P minimum hundred, lump sum में पाँच हज़ार से आप निवेश कर पाएंगे। दोस्तों फिफ्थ फंड जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसने लास्ट वन ईयर में सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है 73.72% का, ये फंड है quant infra fund direct plan growth, जबकि लास्ट थ्री ईयर में फंड का रिटर्न 41%, लास्ट फाइव ईयर में फंड ने रिटर्न दिया है 35% और ऑल टाइम में फंड का रिटर्न 19.85% है। फंड के पोर्टफोलियो में कुल 40 स्टॉक हैं, जबकि टॉप होल्डिंग में Reliance industry, Jio financial services, IRB infra, life insurance corporation यानी LIC, Adani power, Swan energy, steel authority of India यानी कि बेहतरीन क्वालिटी के स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस फोर्टी रुपीज़ है, रेटिंग 5 है, 2207 करोड़ रुपए फंड का यूएम है। मिनिमम एसआईपी के थ्रू हज़ार रुपये और लमसम में पाँच हज़ार रुपये से आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों सिक्स फंड जिसने सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है यह है आईसीआईसीआई प्रू का Bharat 22 FOF direct plan growth. और दोस्तों लास्ट वन ईयर में फंड ने 68% का रिटर्न दिया है, लास्ट थ्री ईयर में 38%, लास्ट फाइव ईयर में 21%, जबकि ऑल टाइम में फंड का रिटर्न 20% से ज़्यादा है। यहाँ पर दोस्तों जो भी पैसा है इस म्यूचुअल फंड plan का वो निवेश किया गया है ईटीएफ यानी भारत 22 ईटीएफ के अंदर। इसमें गवर्नमेंट की बेहतरीन कंपनी शामिल है जिसमें पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस ट्वेंटी नाइन रुपीज़ है, रेटिंग 5 है, आठ सौ छियासी करोड़ रुपये फंड का यूएम है। यहाँ पर लमसम पाँच हज़ार रुपये और एसआईपी के थ्रू आप एक हज़ार रुपये से निवेश कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट फंड जिसकी हम बात कर रहे हैं जिसने एक साल में सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है यह है क्वांट का स्मॉल कैप फंड। इस फंड का लास्ट वन ईयर का रिटर्न 66.74% है, लास्ट थ्री ईयर में फंड ने 41%, लास्ट फाइव ईयर में 36% और ऑल टाइम में फंड का रिटर्न 19.19% है। अगर हम फंड की होल्डिंग की बात करते हैं तो 97 स्टॉक हैं। टॉप होल्डिंग में Reliance industry, Jio financial services, Bikaji foods, Adani power, IRB infra, Hindustan copper, national aluminium company, HFCL, RBL bank यानी कि बेहतरीन क्वालिटी के स्टॉक शामिल हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। दोस्तों फंड के एनएवी का प्राइस 244 रुपीज़ है, सत्रह हज़ार एक सौ तिरानवे करोड़ रुपए फंड का यूएम है, रेटिंग 3, मिनिमम एसआईपी के थ्रू हज़ार रुपये, लमसम में पाँच हज़ार से आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट फंड जिसकी हम बात कर रहे हैं जिसने एक साल में सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है, ये भी क्वांट का ही फंड है, quant mid cap fund direct plan growth. और इस फंड का लास्ट वन ईयर का रिटर्न 65.95% है, लास्ट थ्री ईयर में 36%, लास्ट फाइव ईयर में 31%, जबकि ऑल टाइम में फंड ने 19.65% का रिटर्न दिया है। फंड के पोर्टफोलियो को चेक करें तो 39 स्टॉक हैं। टॉप होल्डिंग में Aurobindo pharma, Punjab national bank, NMDC, Linde India, Bharat heavy electricals यानी कि बेहतरीन स्टॉक हैं ये, जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस 228 रुपीज़ है। रेटिंग 5, 5421 करोड़ रुपए फंड का यूएम है। लमसम में 5000 कम से कम और एसआईपी के थ्रू आप 1000 रुपए से निवेश कर सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट फंड जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसने सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है, आईसीआईसीआई प्रू का इंफ्रा फंड। इस फंड ने लास्ट वन ईयर में 61% का रिटर्न दिया है, लास्ट थ्री ईयर में 39%, लास्ट फाइव ईयर में 26%, जबकि ऑल टाइम में फंड का रिटर्न 17.59% है। फंड के पोर्टफोलियो में एनर्जी सेक्टर के ज़्यादातर स्टॉक शामिल हैं, जिसमें टॉप होल्डिंग में NTPC, Larsen and Toubro, ICICI bank, HDFC bank, Kalpataru project international, NCC, Grasim industry, Gujarat gas यानी कि बेहतरीन क्वालिटी के स्टॉक शामिल हैं, जिसमें पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस 174 रुपीज़ है, रेटिंग 4 है। 4,932 करोड़ रुपए फंड का यूएम है। एसआईपी के थ्रू 100 रुपये और लमसम में 5,000 से आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों लास्ट फंड जिसने एक साल में सबसे ज़्यादा रिटर्न दिया है, ये भी क्वांट का फंड है, quant ESG equity fund direct plan growth और लास्ट वन ईयर में फंड का रिटर्न 52.69% है, लास्ट थ्री ईयर में 33.27% और ऑल टाइम में फंड का रिटर्न 40% से ज़्यादा है। फंड की होल्डिंग में 22 स्टॉक है। टॉप होल्डिंग में Reliance industry, Britannia industry, Jio financial services, RBL bank, Infosys यानी कि बेहतरीन क्वालिटी के स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है। फंड के एनएवी का प्राइस 31 रुपीज़ है, 234 करोड़ रुपये फंड का यूएम है। एसआईपी के थ्रू हज़ार रुपये और लमसम में 5000 से आप निवेश कर सकते हैं। दोस्तों अब हम करते हैं कैलकुलेशन कि यहाँ पर आप पच्चीस सौ रुपये मंथली की अगर एसआईपी स्टार्ट करते हैं और आपको 18% का रिटर्न अगर फंड में मिल जाता है और आप 10 साल तक एसआईपी को कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये मंथली निवेश करते रहने से आप 3 लाख रुपए का निवेश करके 8,40,000 रुपये का फंड बना सकते हैं और 5,40,000 रुपये का रिटर्न होगा। लेकिन अगर हम 20 साल की बात करें तो यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये मंथली निवेश करते रहने से कुल 6 लाख रुपये का आप निवेश करके अट्ठावन लाख अट्ठावन हज़ार रुपये का फंड बनाएंगे और इसमें बावन लाख अट्ठावन हज़ार रुपये का रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों 30 साल तक अगर आप एसआईपी को कंटिन्यू करते हैं पच्चीस सौ रुपये मंथली, तो 9 लाख रुपये का निवेश करके भी आप तीन करोड़ अट्ठावन लाख रुपये यानी साढ़े तीन करोड़ रुपये तक फंड बना सकते हैं। या फिर अगर आप 1 लाख रुपए निवेश करते हैं और यहाँ पर आपको रिटर्न मिल जाता है सिर्फ 18% का, तो दोस्तों 10 साल में 1 लाख रुपए की वैल्यू बढ़कर पाँच लाख तेईस हज़ार रुपये की होगी और चार लाख तेईस हज़ार रुपये का रिटर्न। लेकिन अगर आप 20 साल तक पैसे को निवेश करते हैं 1 लाख रुपए को, तो इससे आप सत्ताईस लाख उनतालीस हज़ार रुपये का फंड बना सकते हैं और इसमें छब्बीस लाख उनतालीस हज़ार का रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों अगर हम 30 साल की बात करते हैं तो 1 लाख रुपए निवेश करके 18% रिटर्न के हिसाब से आपको कुल एक करोड़ तैंतालीस लाख रुपए का बड़ा फंड मिल सकता है और इसमें एक करोड़ बयालीस लाख रुपए का रिटर्न होगा। तो दोस्तों ये थे बेहतरीन क्वालिटी के फंड जिनके अंदर पिछले एक साल में सबसे अच्छा रिटर्न मिला है। इन plan के अंदर अगर आप आगे भी निवेश करते हैं तो यहाँ से एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। लेकिन ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन होता है तो आप ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।